नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निहारिका और आप देख रहे हैं KHABAR HUNT. आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड में चले ऐसे रिश्ते के बारे में जो किसी से छिपाए नहीं छिपा। जी हां, कभी ऐसा समय भी था जब kartik aaryan और sara ali khan के प्यार की चर्चाएं हर तरफ छाई रहती थी। ये दोनों सितारे एक दूसरे के साथ अक्सर नजर आते थे। sara ali khan ने खुद ही kartik को डेट करने की इच्छा जताई थी, जिसके बाद दोनों ने साथ में एक फिल्म की। हालांकि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई और कुछ समय बाद इनका रिश्ता भी खत्म हो गया। सारा और kartik के फैंस को उनका अलग होना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। हालांकि ब्रेकअप के बाद भी जब सारा और kartik साथ दिखाई देते थे तो फैंस की नजरें उन पर से हटती नहीं थी। ananyapandey की web series call me bae का प्रीमियर सितंबर 6 को ओटीटी पर स्ट्रीम होने जा रहा है। इस इवेंट में kartik aaryan समेत कई सितारे पहुंचे। वहीं sara ali khan अपने भाई इब्राहिम के साथ नजर आई। जब इवेंट में kartik और सारा एक दूसरे से मिले तो वेब सीरीज से ज्यादा चर्चा इन दोनों की होने लगी। सोशल मीडिया पर इनके मिलन के वीडियो तेजी से वायरल हो रहे हैं। पहले वीडियो में दिखता है कि जैसे ही सारा इवेंट में पहुंचती हैं, kartik आगे बढ़कर उन्हें गले लगाते हैं। इस भावुक पल ने लोगों को इनके पुराने दिनों की याद दिला दी। इस बीच लोगों ने ananyapandey के रिएक्शन को भी खूब नोटिस किया। इस वीडियो के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि ananyapandey को शायद जलन हो रही है। हालांकि कुछ लोग इसे अफवाहें बताते हैं। वहीं यूजर्स के ऐसा कहने की वजह यह भी है कि कभी kartik और ananya के relationship की बात भी सामने आई थी। इस इवेंट में kartik अपनी दोनों एक्स गर्लफ्रेंड के साथ मौजूद थे, लेकिन kartik का सारा के प्रति जेस्चर देखकर फैंस काफी खुश हुए। वहीं एक और वीडियो भी वायरल हो रहा है जिसमें kartik aaryan और सारा के भाई इब्राहिम के बीच की बॉन्डिंग दिखती है। दोनों किसी बात पर जोर से हंसते हैं। इन तीनों को साथ देखकर फैंस फिर से kartik और सारा की जोड़ी को याद कर रहे हैं। जब सारा और kartik relationship में थे तब इब्राहिम को भी कई बार kartik के साथ देखा गया था। जब सारा अपने पिता सैफ अली खान के साथ कॉफी विद करण शो पर नजर आई थी तो उन्होंने kartik को डेट करने की बात कही थी। इसके बाद कपिल शर्मा ने भी अपने शो में kartik से इस बारे में सवाल किया था। दोनों बाद में फिल्म लव आजकल 2 में साथ नजर आए। उस दौरान इनके रिश्ते को लेकर रोज नए-नए किस्से सुनने को मिलते थे, लेकिन फिल्म के फ्लॉप होने के बाद कुछ समय में ही इन दोनों का रिश्ता भी खत्म हो गया। अलग होने के कई साल बाद जब अब kartik और सारा एक बार फिर से मिले तो उनके फैंस काफी खुश हुए।